उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में दर्दनाक सड़क हाथसा हुआ है हाथसे में चार लोगों की मौत हो गई है बताय जा रहा है कि तेज रफ्तार पिकप ने एक वैन में पीछे से जोरदार टकर मार दी इस वैन में करीब 24 लोग सवार थे हाथसा इतना भयंकर था कि वाहन के पर खचे उड़ गए वही वैन सवार एक महिला दो बच्चों से ही चार लोगों की मौत हो गई मृतक चंडिगर्ट से वैन में सवार होकर अपने घर वापिस लोट रहे थे सभी इट भट्टा मजदूर बताय जा रहे हैं आपको यहां बता दे कि यह हाथसा छजलेट थानक शेतर में दाड़ी महमूद पुर गाउं के पास हुआ हाथसे में आठ लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं घायलों को उपचार के लिए जिलास पताल में भरती करा गया है बताते चले कि जब वैन बिजनोर रोड पर दाड़ी गाउं के पास पहुँची तब ही वैन के पीछे से तेज रफ्तार से आ रही पिकप ने टकर मार दी टकर इतनी जोरदार थी कि वैन के पर खच्चे उड़ गए मुरतकों की शनाक्त रामपूर के नवी गंज गाउं निवासी प्रेम प्रकाश मुरादाबाद के मुंडा पांडे के चंद्रपूर की मिलक निवासी सावित्री पतनी मुडा पांडे थानक शेत्र के मुंडिया मलकपुर निवासी एक वर्षिय वंश और चार वर्षिय यश के रूप में हुई है हाथसे के कारण काफी देर तक यात आयात बाधित रहा जाम के कारण लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा वही चार लोगों के मौत के बाद परिजनों का रो रोकर बुरा हाल भी है पुलिस ने शवों को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भिजवा दिया है जानकारों का कहना है कि कोहरे में घर से निकलने में परहेज करना चाहिए जानकारों का ये भी कहना है कि वाहन चालकों को सरदी के मौसम में अपने वाहनों को चलाते समय आतिरिक्त सावधानी बरतने और यातायाथ से सम्बंदित कुछ जरूरी हिदायतों का पालन करना चाहिए सर्दी के एक मौसम में कोहरे की वज़े से सड़क हाथसों की संभावना 40% तक बढ़ जाती है लहाजा सावधानी बरतनी बेहद आवश्चक है सुरक्षित ड्राइविंग से सड़क हाथसों पर बहुत हद तक रोक लगाई जा सकती है कोहरे में चालक अपने वाहन की गती धीमी रखें धीमी गती से ना केवल स्वेम बल्कि दूसरों को भी सुरक्षित रख सकते हैं कोहरे में आगे चल रहे किसी वाहन को ओवर्टेक करने का प्रयास ना करे वाहन की हेडलाइट्स को हाई बीम पर ना रखें ऐसा करने से कोहरे में रोशनी बिखर जाती है और सामने कुछ नजर नहीं आता हेडलाइट्स लो बीम पर रखें इससे देखने में आसानी होगी और दूसरों को आपकी गाड़ी की सही स्थिती का पता चल सकेगा बताते चले कि उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में हुए इस दर्दनाक सडक हाथसे में भी चार लोगों की मौत हो गई है बताय जा रहा है कि तेज रफतार पिक अपने एक वैन में पीछे से जोरदार टक कर मार दी इस वैन में करीब 24 लोग सवार थे हाथसे में कई लोग घायल भी हो गए है ऐसे ही लेटेस दोबर पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद J.B.D. Banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Rajgharana and the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgharana and Jyoti Garden at J.B.D. Banquets Enterprise